तो दोस्तों Samsung के तरफ से बहुत ही जल्दी Samsung Galaxy M3 के अंदर आप लोगों के एक नए स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा बेसिकली जिसका नाम रहने वाल है Samsung Galaxy M41 स्मार्टफोन गैज मुझे लगते हैं आप लोगों में से बहुत से लोग Samsung Galaxy M40 के लोँच होने के बाद Galaxy M41 स्मार्टफोन का बहुत ही बेस अपरी से इंजार करें होगी और वाके में गैज यह स्मार्टफोन अब कुछ ओनलाइन साइट पर देखा गया है जासे हम यह पता चलते है कि यह स्मार्टफोन बहुती जल्दिक टैक बजार में लोँच हो सकते है गैज मुझे बताए जारा है कि यह स्मार्टफोन एक मैसिव बैटरी के साथ लोँच कहते है तो यह सब को जानने के लिए बिने स्किप्ट की वीडियो को आज तक जरूर देखें, अभी तक चैनल सब्क्राइब नहीं किया है तो दोस्तों, चैनल सब्क्राइब जरूर करें, और आज किस वीडियो का लेक्टर रके ट्रेक्टेम 100 लेक्स का, गाईज मुझे पूरी- 41 स्मार्टफों पर मिलेगा, यानि कि triple camera का setup मिलेगा, rear side पर physical fingerprint scanner देखने हो मिलेगा, वो polycarbonate का battery दिया जाएगा, फ्रेंट साइड की बात करें तो यह स्मार्टपॉन 6.3 इंच के display के साथ launch हो सकते है, बट गाईज अभी screen size को लेकर कोई भी confirmation नहीं है कि, मुबाइल फोन पर इस पूल डिस्पले आपको Galaxy M40 स्मार्टफोन पर भी देखने को मिलती थी, बट वहाँ आपको Amuloid पैनल देखने को नहीं मिलता था, बता जाए रहा है कि Galaxy M41 स्मार्टफोन पर अपकी बार आपको Amuloid पैनल देखने को मिल जाएगा, तो बात करते है मुबाइल फोन के camera की, यह स्मार्टफोन ट्रीपल एर camera के setup के साथ लॉंच के जाएगा, 48MP का primary camera मिलेगा, secondary camera 12MP का मिलेगा जिक wide angle sensor होगा, 3rd sensor 5MP का मिलेगा जिक depth sensor होगा, यानि कि इस mobile phone पर आपको Macro sensor देखने को नहीं मिलेगा, और गई selfie camera को लेकर अभी तक कोई भी confirmation नहीं है, मेरे साब से पर जादे तर Samsung के smartphone पर अब आपको 32MP का selfie camera देखने को मिलते हैं, तो खुल मिलाकर यह smartphone camera के मामले में एक बढ़िये smartphone होगा, प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ आपको Qualcomm Snapdragon 730G के SOC देखने को मिल सकते है, बट गईस अभी confirm नहीं है कि mobile phone पर हमें Snapdragon का कौन सा SOC देखने को मिले क्योंकि guys मैंने आपको leaks के हिसाब से बताया है कि यह smartphone Qualcomm Snapdragon 730G के powerful SOC के साथ launch किया जा सकता है, ओक तक और को प्रोसेसर भी मिलेगा, माइक्रेस डिकार्ड का dedicated slot और अलग अलग रेमेरेंस मिलेगा, बताया जाना है कि यह smartphone Qualcomm Snapdragon 710, यह 712 SOC के साथ भी launch हो सकता है, बट guys मैं पता दू कि अब इतर प्रोसेसर को लेकर कोई भी confirmation सामने नहीं आई है, अगर मुबाइल फोन की बैटरी की बात करें तो, यह smartphone guys कुछ दिनों पहले online साइट पर देखा गया था, जासा हमें साब साब पता चल रहा था है कि यह smartphone 6800 mAh के massive battery के साथ आएगा, और battery की image भी सामने आ गई थी, तो इससा में साब साब पता चल रहा था है कि आने वाला Galaxy M41 स्मार्टपोन आपको 6800 mAh यान की approach 7000 mAh की battery के साथ देखने को मिल जाएगा, और ओपीसलिए अपकी बार mobile phone पर आपको 15W से ज्यादा फास साजिन देखने को मिल जाएगी, क्योंकि guys बड़ी battery को चार ये स्मार्टपोन आपकी बार एक बड़िये स्विश्च के साथ लोंच होगा, बट guys मैं आपको ये भी बता दूगी, M40 के बाद M41 ने बहुत ही जादा समय ले लिए है, तो ऐसे हमें हमें लगता था कि अब M41 स्मार्टपोन को लोंच नहीं किया जाएगा, बट कुछ पूर्टपोन के रिगार्डिंग कुछ भी इंफोर्मेशन सामने आती है, तो guys मैं तुरूंत आपके साथ शेयर करूँगा और आपको बताओंगा कि M41 किस स्पैक्स के साथ लोंच होगा, किस प्रैज के साथ लोंच होगा, मैं आपको बताओंगा मोबाइल फोन की कन्फम इस प्रैस के संथ तो हमाई चैनल को सब्सक्राइक जरूर करें उससाइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं